जैसे पिछले एपिसोड में कहा था मैंनी कि आत्मा का स्वरूप बहुत कण के समाने बिल्कुल सुक्षम केशाग्रे सत्भागश्य शतान से साद्रसात्म का जीवह सुक्षम स्वरूप वयं संख्याती तो ही चितकण हाँ यह चैतन कण यह आत्मा के कण यह असंख मात्रा में हैं और इनका स्वरूप क्या है यह बाल के आगे की नौक के दस अजार टुकड़े कर दिये जाएं जड़ा करके देखिए पहले तो बाल के आगे की नौक को लीजिए फिर उसके मच्छर के अंदर है वोई मेड़क के अंदर है वोई पेड़ के अंदर है उतना इस स्वरूप इतना सुक्षम स्वरूप है इस आत्मा का इतना सुक्षम स्वरूप भी इतना तेजस भी है कि यह हम सोच भी नहीं सकते हैं अचिंत है शास्त्र वर्ण करते हैं कि ये आत्म देव सूरिय के समान तेजस्वी है बोले कहा सूरिय और कहा एक छोटा सक्का बड़ा शक्तिवान है क्यों? कि ये भगवान का अंश है बगवान के किरणों में असंख आत्मा है उनमें एक आत्मा है स्वें बगवान से connected है जुड़ी हुई है बगवान का हमारा सदे रिष्टा है लेकिन हम भूल जाते हैं रिष्टे को तब तकलीफ में आते हैं अंदेरे में बटकते हैं मार्ग नहीं सुचता है कुमार्ग पर चल देते हैं और समेटते जाते हैं जीवन भर काच के टुकड़ों को खाइल हो जाते हैं खून निकलता है लेकिन हम समेटे ही चले जाते हैं काच के टुकड़ों को असली हीरे छोड़ देते हैं असली हीरे गोविंद का नाम है वो प्रभू का प्रेम है हम उनके आउश हैं अणोर अणियाम अणू के अंदर भी प्रवेश करने वाले है परमेश्वर यह अणू के समान सुक्ष मात्मा है इसके भी हिर्दय में यानि सैंटर में परमात्मा विराजमान होते हैं क्षिरो दक्षाई विश्णू चत्र भुजी विश्णू भगवान परमात्मा स्वरूप से सर्वत्र सब के अरदय में स्थाफित होते हैं कि भगवान परमेश्वर की अंस है परमात्मा स्वरूप से विश्णु भगवान अनंत भ्रह्मांडो में अनंत विश्णु है अनंत शिव है अनंत ब्रह्मा है लिए ख्षिरोदक्षा विश्णु चत्र भूज जिनके आप विशेस करके लक्षमी जी चरण दबा रही है इनके विस्तार सभी के इर्दे में परमात्मा सरुप से विराजमान होते हैं आत्मा के साथ परमात्मा आत्मा के अंदर परमात्मा आत्मा के इर्दे में परमात्मा ये चमणी मांस के इर्दे की बात नहीं है हिर्दे से अर्जुन तिष्ठती आत्मा के इर्दे में शरीर के इर्दे में नहीं शरीर के इर्दे में होंगे तो डॉक्टर चीर फार करेंगे नहीं आत्मा के सेंटर में हिर्दे यानि सेंटर हिर्दे से हिर्दमानी सेंटर मेध्य चेंद्र तो अनोर अनियाम अनु से भी अनुमें भी प्रिवेश करने वाले वो परमात्मा का स्वरूप है परमीश्वर का स्वरूप है कवीम पुराणं अनुशासितारं अनुर अनियाम सम अनुस्मरेदियो यह अर्जुन उनका इस्मर्ण कर उन परमीश्वर का इस्मर्ण कर उनको याद कर सरवश्यधातारं कि तमाम ब्रह्मान्डों को धारन किये हुए है सभी को वैकुंट जगतों को सब को उनोंने धारन किया हुआ है उनके परमधाम से निकलने वाला प्रकाश जिसमें वैकुंट जगत है और बहुतिक जगत भी है बहुतिक जगत वन फोर्थ है थ्री फोर्थ वैकुंट जगत है भागुत में इसका वर्णन है एक रुपे में से बारा ने वैकुंट जगत है इटर्निटी इस इटर्निटी में परमधाम है भगवान का और इस परमधाम से निकल वाले प्रकाश स्वरूपा ब्रह्म जोती में रुपे में से चाराने अंस में ये अनंत ब्रह्मांड बहुतिक जो नश्ट होते हैं प्रगट होते हैं नश्ट ठैरते हैं और नश्ट हो जाते हैं सरवश्य धातारम इसलिए उन्होंने अपने दुतिय सरूप ब्रह्म जोती निराकार सरूप से सब को धारन किया हुआ है जैसे आकाश सब को धारन करता है ऐसे उस परम आकाश में परम भ्रह्म जोती में सभी बैकुंट जगत्वी और बहुतिक जगत्वी इस्थिर हैं इसलिए उनको कहा है कि वो परमिश्वर सरवश्य धातारम सब को धारन किये हुए हैं अचिंते वर्णम अचिंते रूपम उनका स्वरूप या रूप का वर्णन हुआ है रूप वान के बिना ये रूप नहीं फैल सकता जो आप देख रहे हैं समस्त धर्ती पर सुन्दर बच्चे हैं, सुन्दर हेरण हैं सुन्दर सुन्दर पेड़ पौदे हैं, फल फूल हैं तितलिया हैं, भवरे हैं नदिया हैं, जरने हैं, जीले हैं सागर हैं, चांद हैं, सूरी हैं, तारे हैं कितनी सुन्द नीला आकास है कितनी सुन्दर्ता फैलाई है भगवान नी यह सब को तो आप देख सकते हैं इस रूप को आप देख सकते हैं लिन उस परम रूप भगवान को जो परमिश्वर हैं वो बड़े रूप वान है लिन अचिन्थ रूप है उनका आपके मन और बुद्धि से उनका चिंतन नहीं कर सकते ऐसा उनका रूप है कोई फोटो बनाने वाला पिक्चर बनाने वाला ड्राइंग करने वाला उनको उनका रूप का वर्लन नहीं कर सकता नहीं ड्रा कर सकता वो अचिंते हैं उनका रूप भी अचिंते हैं कोई भी कभी उनके रूप की उपमा देने में अस्मर्त रहा है कैसे दोगे उस परम में परम रूप का रूप उसका वर्लन करना ये संसारिक भौतिक बुद्धी से और मन से पड़े है उसके लिए बहुत प्यूरेटी चाहिए प्रेमांजन चुरिता भक्ती विलोचनी नौ संतहा सदैव हृदय एशु विलो की अंती वो ध्यान लगा करके अपने हृदय में भी उस परमात्मा को देख लेते हैं और जब आखे खोलते हैं तो भी उनको सरवत्र परमात्मा की जलग देखती है इसलिए महापुरुष्ट महा अत्मा महान भक्त पेड़ों को आलिंगन कर देते हैं सुवर को प्रणाम कर देते हैं किसी गरीब से गरीब को गले लगा लेते हैं कौड़ी को गले लगा लेते हैं उनको बेद द्रश्टी खतम हो चुकी होती है उनकी उनको सब जगे भगवान की दर्शन होने लगते हैं इतना प्रेम भर जाता है उनकी इर्दे में शाम सुन्दर का तो फिर संत अपनी इर्दे में भगवान को दर्शन करते हैं प्रेमांजन चुरिता भक्ती विलोच नेन संता सदेव इर्दैसु विलोक यंती यंशाम सुन्दराम अचिंत्य गुण स्वरूपम उनके गुण और स्वरूप या चिंते हैं चिंतन से परे हैं बहुत एक मन और बुद्धी की पकड़ में आने वाले नहीं हैं उनके लिए तो भक्ती भरे नित्रों में प्रेम का सुर्मा डालना चाहिए प्रेम का काजल डालना चाहिए तब कहीं उनके चलक के दर्शन होते हैं इस प्रेम खजाने को पाने के लिए भक्त लोग अभ्यास करते हैं संत लोग ध्यानी लोग योगी लोग ध्यान करते हैं समाधिस्त हो जाते हैं उनकी सेवा में समाधिस्त हो जाते हैं उनको शर्णागत हो जाते हैं सै परिवार सर्वश्य धातारं अचिंति रूपं आदित्य वर्णं तमसह परस्ता ओपरमेश्वर का वर्ण आदित्य सूर्य के समान प्रकाश्मान है क्यों नहीं होगा जिनसे अनंत करोडों सूर्यों जैसा प्रकाश निकल रहा है जिनके धाम से तो फिर उनके वी तो विग्रह में प्रकाश ही होगा तो सूर्य जैसे प्रगट हो जाता है ऐसे भगवान का प्रकाश है लेकिन उनको जब दर्शन देने होते हैं अपने भक्त को तो उस प्रकाश को लीन कर लेते हैं अपनी विग्रह में शरीर में और बड़ी सुंदरता से देव की नंदन बनके या यशोदा नंदन बनके या अध्यापती बनके किसी भी रूप में दर्शन देते हैं जिसे उनका भक्त उनको बड़े प्रेम से अंग-अंग को निहार सके देख सके जिन अंग प्रतंग्यों को देखने के लिए जिस शामल सुन्दर सावरे को देखने के लिए उन्होंने जनमो जनमो आसु बहाए अपना जीवन उनके शिरी चलन कमलों में अर्पन किया वो निहार लेना चाते हैं अपनी प्रीतम को पूर्ण प्रेम भरे नीत्रों से रिदय से भगवान ने अपनी गुण धर्मों को बतलाया अर्जुन को ये कहते हुए कि उस परमीश्वर की शर्ण में जहां अर्जुन तो अभ्यास कर और ये भी बतलाए कि वो परमीश्वर कैसे हैं क्या क्वालिटीज हैं कवीम पुराणं अनुसाशितारं अनोर अनियां सम अनुस्मरेद्यह सर्वश्यधातारं अचिंत्यरूपं आधित्यवर्णं तमसे परस्ता तो अंदेरा कैसे उनके नज़्दी का सकता है अंदेरे से परे है वेकुंट जगत में अंदेरा नहीं फिर उनके परमधाम में अंदेरा कैसे होगा जो वेकुंट जगत का परमधाम है वो परमिश्वर का है उस परमधाम से जो प्रकाश निकल रहा है उससे तो ये करोड़ो सुर्यों जैसा प्रकाश ब्रह्म जोती है फिर वह सुर्य चांद तारे और दीपक या अगनी इनकी आवशक्ता नहीं है वो स्वय प्रकाश इद्धाम है तम से परस्ताथ वो अंदेरे से परे है प्रकाश वान है हमारे यहां अंदेरा होता है अंदेरे से बच्चा जनमता है अंदेरे से बीज अंकुरित होता है अंदेरे से उजाला होता है हम क्यों दीपक जलाते हैं अंदेरे को अटाने के लिए अंदेरा नहीं होता है दीपक जलाने क्या हो शक्ता है हम दीपक जलाते हैं और कुछ एरिये में प्रकाश हो जाता है अंदेरे को अटा देता है कहते हैं दीपक जलाओ ये भी कह सकते हैं अंदेरा अटाओ सूरिय वगवान है सूरिय भी जितनी उनकी कैपसिटी है उतना अंदकार दूर करते है बाकि उनकी capacity के भार तो अंधकार बनाई रहता है यानि उनकी capacity खतम हो जाती है या वो दूसरे एंगल पर चले जाते हैं तो रात आ जाती है फिर अंधकार आ जाता है अंधकार से ये अनंत ब्रह्माण निकले हैं तमोगुण से प्रगटवे हैं सभी तमोगुण अंधकार है तम सह परस्ताथ लिए वहां तमोगुण का प्रवेश नहीं रजोगुण का भी प्रवेश नहीं सतोगुण का भी प्रवेश नहीं तीनोगुण जो भौतिक गुण ह इनका प्रवेश नहीं है जो बहुतिक प्रकर्टी के गुण है वहां शुद्ध सत्व है वह तीनों गुण नहीं है जो बहुतिक गुण है बहुतिक प्रकर्टी के गुण है तमो गुण रजो गुण सत्व रजोगुन में देवताव वास करते हैं रजोगुन में राजा, महराजा, पॉलोटिक्स, पॉलोटिशियन तमोगुन में नीचे की और नीचे जो हैं अंदकार में जो भोग गिलासों में लगे हैं वो वास करते हैं राक्षस, असुर, असुर, देथ, दानव, यह सब तमोगुण के स्वरूप है, तमोगुण का रूप है, अंदकार, अंदकार में बटक ना, अंदकार में रहना, बवान तम अंदेरे से परे हैं, उनका धाम परे है, बैकुण चगत अंदेरे से परे है, ब्रह्म जोती में भी अंदेरा नहीं है, ब्रह्म जोती के किसी कौने में अनंत ब्रह्मांड बादलों की तरह खड़े तो हैं, यह ब्रह्म जोती को मली नहीं कर सकते हैं, जिसे बादल सूरिय को या सूरिय के प्रकाश को मली नहीं कर सकते लगता है हमको कि बादल हो गया अंधेरा हो गया नहीं बादलों से उपर जाओ वोई प्रकाश है वोई सूरिय है कितने ही बादल सूरिय को डग दें थोड़ा सा उपर उटो एक माईल एरोपलेन से तो बादल नीचे राप उपर प्रकाश ये प्रकाश है ऐसे ही अनंत ब्रह्मांड हैं जो ब्रह्म जोती में लटक रहे हैं एक कौनी में वन फोर्थ रुपे में से 25 परसेंट कहने का मितलब आईए आगे की स्लोग में प्रयान काले मन साथ चले नौ भगवान हर तरह से एस जीव को समझा रहे हैं अर्जुन को समझा रहे हैं आत्मा को हम सब को समझा रहे हैं अभी बतला रहे हैं कि ये विज़य समझ में आना चाहिए भगवान को प्राप्त करने का ध्यान मारक से भी उनकी प्राप्ति है भक्ति मार्ग से भी उनकी प्राप्ति है लेकिन ध्यान मार्ग भी भक्ति में होना चाहिए तब उनकी प्राप्ति है वोना ध्यान करते रहो निराकार ब्रह्म जोती पर तो ब्रह्म जोती प्राप्त होती है भगवान स्री कृष्ण नहीं परमीश्वल नहीं परम रूप नही प्रयान कालेन मन साचलेन भक्त्या युक्तो युग बलेन चैवाँ ब्रोर मद्धे प्राणम आविश्य सम्याँ सेतं परं पुर्सं उपैति दिव्याँ ए अर्जुन शरीर को त्यागने के समय ये मन को एकागर करना चाहिए कहां एकागर करना चाहिए उस भगवान शामसुन्दर के स्वरूप में उनका वर्णन हुआ है गले में वेजनती माला है फूलों की माला है तुलसी के दल्चरणों में चड़े हुए सुन्दर फूल चड़े हुए है हातों में मुरली है माति पर मूर मुकुत है सामला रंग है स्वरूप है उनका पीतां बरधारन की हुए है पाउं में पजीब है हातों में कंगन है कमर में कमर फेंट कसी हुई है मुठ पर होटो पर मधुर मुस्कान है उनके नेत्र कमल के फूल जैसे उनके नेत्र है कितना सुन्दर कितना नाजुक कितना शीतल लावणता लिये हुए एक कमल का फूल होता है ऐसे सुन्दर नेत्र भगवान की है वेणों क्वणंता वेणों वादन कर रहे है अर्विंदलाय ताक्षम